नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. Now United Kingdom और mauritius, इन दोनों देशों के जो प्रधानमंत्री हैं ये भारत में आ रहे हैं सेम टाइम में, और इंटरेस्टिंगली दोनों गुजरात में भी रुकेंगे। और फोकस यहाँ पर किस बात पे होगा? फोकस होगा यूएसए के एक military base पर। यूके चाहता है कि यूएसए का military base ये mauritius ना छीने। india का यहाँ पर देखना होगा कि स्टांस क्या रहेगा, क्या india यूएसए को या फिर यूके को बचाने की कोशिश करेगा या फिर india एक्चुअली, अ, यहाँ पर सपोर्ट करेगा mauritius को। मगर इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये इशू क्या है, india का वैसे स्टांस क्या हो सकता है, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि mauritius देश में सबसे ज़्यादा फॉलो किए जाने वाला रिलीजन कौन सा है? mauritius आपको बता दूं कि इसकी आबादी है तेरह लाख के आसपास। तो यहाँ पर मोस्ट फॉलो रिलीजन कौन सा है? बुद्धिज्म, इस्लाम, हिंदुइज्म या फिर क्रिश्चियनिटी? कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। ना पहली बात तो ये जान लो कि यूनाइटेड किंगडम के जो प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन, ये भारत में आएंगे प्राइमरली ट्रेड को इंप्रूव करने के लिए। यूके चाहता है कि जल्दी से जल्दी india के साथ इनकी एक फ्री ट्रेड डील हो जाए। india ने रिसेंटली आपको बताया होगा एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया ऑस्ट्रेलिया के साथ, तो यूके एक्चुअली पीछे रह गया ऑस्ट्रेलिया के regarding relations with India. Now ये बात तो अपनी जगह काफ़ी इंपॉर्टेंट है ही। उसके अलावा देखिए बोरिस जॉनसन का एक काम ये भी होगा कि mauritius को बनाना है और इसमें india की इनको हेल्प चाहिए होगी। mauritius यहाँ पे आप देख पाओगे indian ocean में आपको एक देश मिलेगा। ये यहाँ पे मैं जूम इन कर रहा हूँ, ये है mauritius. लोग यहाँ पर छुट्टियां मनाने के लिए जाते हैं, बहुत ही खूबसूरत देश है, कैपिटल है इस देश की पोर्ट लुइस। और mauritius ने एक्चुअली आज के समय इंटरनेशनल कोर्ट में, यूएन में, हर जगह यूनाइटेड किंगडम के अगेंस्ट एक मुहिम छेड़ रखी है कि यूनाइटेड किंगडम ने हमारा एक टापू कब्जा रखा है indian ocean में और ये टापू इलीगल तरीके से दे दिया है यूएसए को और यहाँ पर इस टापू को यूज़ किया जा रहा है as a military base. Now ये जो पूरी कहानी है एक बार स्टार्टिंग से जब आप समझ लेंगे then it will make a lot more sense. देखिए यूनाइटेड किंगडम ने 1810 के आसपास mauritius पे कब्जा कर लिया था और mauritius को बना दिया था अपनी कॉलोनी। Now mauritius को अपनी कॉलोनी बनाने के टाइम यूके ने चुपचाप एक काम किया कि chagos आर्किपेलागो, एक बेसिकली आइलैंड्स का ग्रुप है इन द indian ocean, इसको चुपचाप mauritius से अलग कर दिया और mauritius को आज़ादी देने के सिर्फ तीन साल पहले ही कह दिया कि ये जो टापू हैं chagos आर्किपेलागो के, ये हैं एक ओवरसीज टेरिटरी। इंडियन कंटेक्स्ट में यहाँ पर यही मान के चल लो कि मान लो कि 1947 में india को आज़ादी मिलने से पहले यूनाइटेड किंगडम हमारी एक स्टेट अलग कर देता india से और कहता कि ये स्टेट हम india को नहीं देंगे, ये एक यूके की ओवरसीज टेरिटरी रहेगी। आप सोच कर देखिए हमको कितना गुस्सा आता। तो सेम केस हुआ mauritius के साथ। इन्होंने कहा कि 1968 में हमको यूनाइटेड किंगडम से आज़ादी तो मिल गई, मगर जो इन्होंने हमारे बहुत सारे टापू हमसे छीन लिए और अब उनमें से एक टापू जिसका नाम है Diego Garcia, ये चुपचाप यूएसए को भी दे दिया। यूएसए को ये कह दिया कि यहाँ पर आप आराम से एक military base बना दो, ये बहुत गलत है। और इस वजह से mauritius ने काफ़ी बार इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, यूएन में आवाज़ उठाई है यूके के खिलाफ और हर बार mauritius की जीत हुई है। चाहे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस हो या फिर यूएन हो, हर जगह कंट्रीज ने ओवरऑल ये कहा है कि जो टापू यूनाइटेड किंगडम ने mauritius को इंडिपेंडेंस देने से पहले छीन लिए थे और फिर बाद में वो टापू यूएस को लीज पर दे दिए, ये यूके को नहीं करना चाहिए था। और आज भी यूके के पास मौका है अपने पुराने पाप धोने का, ये चाहे तो ये सारे जो आइलैंड्स हैं वापस दे सकते हैं mauritius को, मगर यूके भी क्या करे, जो ये टापू है बहुत इंपॉर्टेंट है स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से। indian ocean के बीचों बीच ये टापू हैं और इनमें से एक जो military base है Diego Garcia, ये यूएसए के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर चाइना को indian ocean से प्रॉपरली दूर रखना है, क्योंकि यूएस आज के समय Diego Garcia में न्यूक्लियर बॉम्ब्स लेके बैठा है, सबमरीन्स लेके बैठा है। और Diego Garcia india के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि Diego Garcia की मदद से ही यूएस नेवी हमेशा प्रेजेंट रहेगी इन द indian ocean. तो india के लिए यहाँ पर प्रॉब्लम की बात यह है कि देखिए वैसे हिस्टोरिकली हम रहे हैं कॉलोनियलिज्म के अगेंस्ट, हमने हमेशा उन कंट्रीज का समर्थन किया है जो आज के समय एक कॉलोनी नहीं रहना चाहते और आज़ादी चाहते हैं। मगर mauritius के केस में india काफ़ी हद तक चुप हो जाता है क्योंकि यहाँ पे इशू आता है Diego Garcia का। अगर मान लीजिए कल को यूके ने सारे जो ये टापू हैं वापस कर दिए mauritius को और mauritius ने कहा कि यहाँ पर military base भी ख़त्म कर दो, यूएस की एक बहुत ही बड़ी प्रेजेंस indian ocean से गायब हो जाएगी और इससे एक बड़ा एडवांटेज मिल जाएगा चाइना को। तो india एक्चुअली यहाँ पर चाहता है कि Diego Garcia का जो military base है ये यूएस के हाथों बना रहे और mauritius को भी कहीं ना कहीं से हम समझा दें कि देखिए यहाँ पर हम एक सोल्यूशन निकालते हैं, ऑल टुगेदर इस military base को ख़त्म करना एक सही डिसीजन नहीं होगा। नाउ यूके की उम्मीद ये है कि mauritius के इशू को लेकर india थोड़ी बहुत हेल्प कर देगा यूके की, यूएसए की। आप अगर 2017 में देखो तो जब उस वक्त यूके के फॉरेन सेक्रेटरी थे बोरिस जॉनसन, ये india में आए थे, तब भी इन्होंने ये बात रेस करी थी, मगर कोई सोल्यूशन निकल के नहीं आया। तो अब 2017 बीत चुका है, अब ये बन चुके हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके, तो अब इनके पास ज़्यादा पावर है, ज़्यादा बड़ा मैंडेट है। अब एक बार को ये कोशिश करेंगे कि india में बैठकर, गुजरात में बैठकर mauritius के पीएम और ये और india के पीएम सब लोग मिलकर एक सोल्यूशन निकाल दे। सोल्यूशन यहाँ पर क्या होगा? सोल्यूशन देखिए यही होगा कि ब्रिटेन कुछ हद तक एक्सेप्ट कर लेगा कि chagos आर्किपेलागो बिलोंग करता है mauritius को, मगर उसके बदले में mauritius इमीडिएटली फिर ये कह देगा कि हम जो ये टापू हैं इनकी लीज को डिस्टर्ब नहीं करेंगे, उल्टा हम ये टापू 99 इयर्स के लिए लीज पर दे देंगे यूएसए को और यूएस उसके बदले में पेमेंट कर देगा mauritius को। तो बेसिकली होगा क्या, mauritius को दिए जाएंगे मिलियंस ऑफ डॉलर्स चुप रहने के, इंटरनेशनल फोरम में यूके यूएस के अगेंस्ट ना बोलने के। चाइना ऑफ कोर्स ये चाहता है कि mauritius अड़ा रहे इस बात को लेकर कि Diego Garcia से यूएस को बाहर निकालो, chagos आर्किपेलागो बिलोंग करता है mauritius को, मगर कहीं ना कहीं india कोशिश करेगा कि एक बीच का सोल्यूशन निकल जाए जहाँ पे mauritius भी खुश हो और यूएस की जो प्रेजेंस है indian ocean में ये भी खत्म ना हो जाए। तो भारत का जो आज के समय स्टैचर है indian ocean में, यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना बढ़ चुका है कि यूएस यूके भी उम्मीद लगा के बैठे हैं कि india कुछ हद तक सुलह करवा देगा mauritius के साथ, नहीं तो दोनों कंट्रीज को काफ़ी प्रॉब्लम आएगी इन द नियर फ्यूचर। तो देखते हैं कि यहाँ पर होता क्या है, जो भी डेवलपमेंट होगी उस पर मैं एक अपडेटेड वीडियो ले आऊँगा। ना वापस आते हैं अपने एमसीक्यू की तरफ। क्वेश्चन मैंने आपसे यहाँ पे ये पूछा था कि mauritius जिसकी आबादी है करीब तेरह लाख के आसपास, यहाँ पर मोस्ट फॉलोड रिलीजन कौन सा है? तो सही उत्तर इसका है option C, Hinduism is the most followed religion in Mauritius. और mauritius किस कॉन्टिनेंट का पार्ट है? जियोग्राफिकली कहा जाता है कि Mauritius is a part of African continent. और करेंसी ये लोग यूज करते हैं रुपी। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, Mauritius is very much in news, you should know all these things. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि अगर आप लाइफ में एक बार प्रॉपरली upsc एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक, इस लिंक पे करो क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाओगे unacademy का स्पेशल कोर्स, जिसमें आज के समय चल रहा है एक बहुत ही यूनिक ऑफर। अगर आप unacademy का कोर्स परचेज करते हैं, प्रॉपरली कोर्स को फॉलो करते हैं, सारे टेस्ट अटेंड करते हैं, क्लासेस सारी आप देखते हैं, और तब भी अगर आपका upsc एग्जाम क्रैक नहीं होता तो एक साल के लिए ऑटोमेटिकली आपका कोर्स हो जाएगा एक्सटेंड। तो जो 24 महीने का कोर्स है ये बन जाएगा ऑटोमेटिकली 36 महीने का कोर्स अगर आपका upsc एग्जाम क्रैक नहीं होता, even after properly following the course. Now उसके ऊपर भी मैं ये ऐड कर दूं कि अगर आप ये कोर्सेज परचेज करना चाहते हैं तो जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं you do not have to pay them, simply यहाँ पर कोड यूज करो PD10 and the prices will start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.